हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading. तो चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ़ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Sagittarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में आपकी काफ़ी इमेच्योर सी एनर्जीज रह रही हैं। कुछ Sagittarius के लिए लिटरली हो सकता है कि एक चाइल्डिश सा बिहेवियर आपका रह रहा है किसी चीज़ को लेकर, या तो आप ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं या फिर आपका एंथुजियाज्म, आपका एक्साइटमेंट लो रह रहा है। और देखिए यहाँ पे द यंग ब्राइड का कार्ड कह रहा है कि मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि आपने कभी भी अपने आप को इस Relationship में प्रायोरिटी नहीं दी, हमेशा ही आपने अपने Partner को बहुत इम्पोर्टेंस दी, खुद को बैक सीट पे रखा और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी वो रिस्पेक्ट, वो लेवल, वो औहदा आपको अपने Partner से या फिर इस Relationship में नहीं मिला। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Sagittarius कि सामने वाला आपको कैसे ट्रीट करता है वो काफ़ी हद तक आपके हाथ में होता है। अगर आप खुद को ही लव और रिस्पेक्ट नहीं करते हैं तो कभी भी आपको सामने से नहीं मिलता है। और देखिए कहीं अभी भी मिड मई में यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा इस Relationship में गिविंग हो रहे हैं। और देखिए गिविंग वाली एनर्जी सब Sagittarius के लिए डिफर कर सकती हैं।
कुछ के लिए हो सकता है कि आप बियॉन्ड द पॉइंट अपने Partner को किसी चीज़ के लिए, इस Relationship के लिए कन्विंस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी तरीके की सपोर्ट, हेल्प की आपके Partner को ज़रूरत है, तो वो हेल्प, वो सपोर्ट आप देने के लिए रेडी दिख रहे हैं। और देखिए ये हेल्प, ये सपोर्ट भी सब Sagittarius के लिए डिफ़र हो सकती है। कुछ के लिए इमोशनल, मेंटल, फिजिकल लेवल पे एक सपोर्ट, एक हेल्प हो सकती है। कुछ के लिए फाइनेंशियल हेल्प और सपोर्ट हो सकती है। देखिए नटशेल में किसी भी तरीके की सपोर्ट, हेल्प की आपके Partner को ज़रूरत है, वो आप देते हुए दिख रहे हैं। और कहीं फिर से मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा ही गिविंग अप हो रहे हैं। और देखिए नीचे टोटलिटी का कार्ड कहता है कि अगेन टोटल आपकी एक इन्वॉल्वमेंट, टोटल आपका एक कंट्रीब्यूशन इस Relationship के लिए रह रहा है। और देखिए यहाँ पे फिर से मैं आपको यही कहूँगी कि जब इन गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं होता है, तभी कहीं Relationship में इश्यूज़ होते हैं, मसले होते हैं। तो आप अगर यू नो वो रिस्पेक्ट, वो लेवल, वो औहदा अपने Partner से चाहते हैं, तो फिर से देखिए सबसे पहली चीज़ है आपको गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक बैलेंस लाना पड़ेगा और कहीं खुद को रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी, खुद को वो लव देना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पे the Wayfarer and Ace of Swords reverse के कार्ड्स कहते हैं, इसीलिए शायद यू नो आप बहुत लॉस्ट फील कर रहे हैं, जहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा कि भाई आप कहाँ हैं, ये Relationship में अगेन आपका क्या लेवल है। और कहीं एक अकेलापन, स्पेस या तो आप चाह रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं, कहीं खोया खोया सा मन ही मन अगेन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। सरफेस लेवल पे आप बहुत ही लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज करना चाह रहे हैं, आप माइंड से चलना चाह रहे हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। एक डिटैचमेंट रखते हुए आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से एक डिटैचमेंट आप नहीं रख पा रहे हैं। एंड अब देखते हैं Sagittarius के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है अवेयरनेस, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner को इस चीज़ का एहसास है कि उनसे कुछ गलतियाँ हुई हैं, उनकी तरफ से फिर से मैं कहूँगी कुछ मिस्टेक्स हुई हैं, शायद उन्होंने आपको अच्छे से नहीं ट्रीट किया या फिर वो रिस्पेक्ट, वो लव जो आप डिज़र्व करते थे उन्होंने नहीं दिया, और कहीं इसी चीज़ को वो सुधारना चाह रहे हैं, कहीं इसी चीज़ को वो बेटर करना चाह रहे हैं। लेकिन इसी डायरेक्शन में देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि उतने एक्शन, उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, किसी तरीके का, किसी लेवल का एक ऑपोजिशन फेस कर रहे हैं। और देखिए ये ऑपोजिशन, ये एक अड़चन भी सब Sagittarius के Partner के लिए डिफर कर सकती है, कुछ लोगों के लिए एक्सटर्नल हो सकती है।
सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, सिचुएशन हो सकती है जिसकी वजह से अगेन वो चीज़ों को सुधारना चाह रहे हैं लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। कुछ Sagittarius के Partner के लिए उनका ही बिलीफ सिस्टम, उनका ही थॉट प्रोसेस हो सकता है, ईगो हो सकती है, अगेन मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है जो उन्हें रोक रही है या फिर जिसको वो ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं। चीज़ों को अगेन सुधारना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए nine of cups and touching one another के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत एक लव, प्यार, मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं। उनको ऐसे लग रहा है Sagittarius आप उनके लिए वो विश हैं, वो डिज़ायर हैं जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। और देखिए यहाँ पे टचिंग वन अनदर का कार्ड कहता है कि आपके साथ एक क्लोजनेस चाह रहे हैं, इंटीमेसी चाह रहे हैं, आपको महसूस कर रहे हैं या फिर महसूस करना चाह रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए एंड मे के लिए द मैजिशियन का कार्ड कहता है कि वो एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मई स्टार्टिंग के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स के कार्ड में हमने देखा था Sagittarius कि वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं लेकिन कुछ इश्यूज हैं, कुछ मसले हैं और कहीं उनको वो नहीं ओवरकम कर पा रहे हैं। तो फिर से देखिए एंड मे में उन्हीं चीज़ों को वो ओवरकम करते हुए दिख रहे हैं, बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही असर्टिवली। कुछ Sagittarius के Partner के लिए लिटरली हो सकता है कि एग्रेसिवली भी इसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए the wear and tear of time का कार्ड कहता है कि उनको इस चीज़ का एहसास है कि चीज़ें बहुत ही ख़राब हो चुकी हैं, बहुत ही रॉन्ग डायरेक्शन में जा चुकी हैं, लेकिन फिर भी वो गिव अप नहीं करते हुए दिख रहे हैं। उनकी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं कि चाहे कुछ भी हो, उन्होंने चीज़ों को बेटर करना है, कहीं चीज़ों को सुधारना है। और शायद इसीलिए देखिए काफ़ी मैनिपुलेटिव भी वो होते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी डिप्लोमेटिकली हर चीज़ को वो डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और अब देखते हैं Sagittarius की मई मंथ में क्या हो रहा है। देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं विटनेस एंड द स्टार। और ये कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, कहीं यू नो एक होप आती हुई दिख रही है। पीछे अगर आप बहुत कंफ्यूज्ड हो रहे थे तो कहीं एक क्लैरिटी भी आती हुई दिख रही है, आपको एक डायरेक्शन दिख रहा है कि कैसे आप आगे बढ़ें, कैसे चीज़ों को ठीक करें, या फिर मैं कहूँगी कि ये Relationship बेटर हो जाएगा, उसके लिए एक पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही है। लेकिन फिर भी डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को और ऑब्जर्व करना चाह रहे हैं, कहीं यू नो और समझना चाह रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले और देखिए शायद इसीलिए यहाँ पे Ace of Wands reverse and failure के कार्ड्स कहते हैं कि एक नई बिगनिंग आप लोग करना चाह रहे हैं। पुरानी चीज़ों को कंप्लीटली भूल के फिर से मैं कहूँगी कि कंप्लीटली एक नई शुरुआत इस Relationship के लिए चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप इस Relationship को किसी लेवल पे एंड भी करना चाह रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग होती है तो फिर से थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर हो सकता है। कुछ के लिए आप एंड ही करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए आप पुरानी चीज़ों को एंड करके फिर से एक नई शुरुआत इस Relationship के लिए चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। फेलियर का कार्ड कहता है कि पुराने फेलियर्स आपको बहुत ज़्यादा याद आ रहे हैं, जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों ने एक कोशिश करी थी और सक्सेस नहीं मिली थी, या फिर देखिए जो भी एनर्जीज आप दोनों की हैं उसकी वजह से फेलियर का कार्ड कहता है कि एक सक्सेस उन्हीं चीज़ों में नहीं मिल रही है। और देखिए एंड में के लिए यहाँ पे intimacy and four of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी चीज़ों को आप दोनों बहुत ही टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे उनको कहीं लेट गो कर रहे हैं। और देखिए लेट गो वाली एनर्जीज भी सबके लिए डिफर कर सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को ही लेट गो कर रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी चीज़ें इस Relationship को सर्व नहीं कर रही हैं या फिर जिनकी वजह से प्रॉब्लम्स हो रही हैं उन्हीं को लेट गो कर रहे हैं, एक इंटीमेसी चाह रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी Sagittarius थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है, लेकिन नटशेल में देखिए डीपर लेवल पे अगेन एक इंटीमेट एनर्जीज हैं या फिर एक क्लोजनेस आप चाह रहे हैं और इसके बावजूद सरफेस लेवल पे या तो इस Relationship को लेट गो कर रहे हैं या फिर इस Relationship में एक बेटर एनर्जीज लाने के लिए उन चीज़ों को लेट गो कर रहे हैं जिनकी वजह से इस Relationship में इश्यूज और मसले हो रहे हैं। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।